Hello, welcome on pass exam by master Mudgal. आज है 11 जून 2020 और 11 जून 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के वीडियो की PDF file भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। PDF आप हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पर सारी वीडियो एक साथ आपको मिल जाएंगी और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में किसको नासा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शन आपके सामने है, जिसका सही जवाब है रंजीत कुमार। तो अभी हाल ही में रंजीत कुमार जी को नासा ने उनके कार्यकारी नेतृत्व, इंजीनियरिंग योगदान और तकनीकी उत्कृष्टता के लिए अभी ये पदक उन्हें दिया गया है। ये 30 वर्षों से नासा के साथ जुड़े हुए थे और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशनों को उन्नत बनाने में अपना बहुत ही अहम योगदान दिया। इससे पहले 2002 में आर.के. चेटी पांडीपत इस सम्मान को पाने वाले पहले भारतीय बने थे। अब बात कर लेते हैं नासा की। तो नासा की फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration और इसके अभी हाल फिलहाल में जो प्रशासक हैं उनका नाम है जिम ब्रिडेनस्टाइन। जिम ब्रिडेनस्टाइन। नासा का हेडक्वार्टर कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो वो संयुक्त राज्य अमेरिका वाशिंगटन डीसी में है और इसका जो फाउंडर थे उनका नाम था ड्वाइट डी आइज़नहावर और इसकी स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 1 अक्टूबर 1958 को। इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारियां मिली। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार की सेना ने हाल ही में किस सोशल मीडिया पर वापसी की है? जो म्यांमार की सेना है उसका नाम है तातमडाओ। तो ये तातमड़ा जो है इसने अभी हाल ही में फेसबुक पर वापसी की है। ये दोबारा से इसने इसका उपयोग करना स्टार्ट किया है, पहले इसने बंद कर दिया था। इसलिए यूज कर रही है ताकि लोगों में एक गलत मैसेज ना जाए, उनको सटीक जानकारियां मिल सके। अगस्त 2018 में इसी गलत धारणा को लेके फेसबुक ने उनके बहुत सारे पेज जो इनके सीनियर ऑफिसर्स थे उन पेजों को प्रतिबंधित कर दिया था। तो अब ये इन्होंने से दोबारा से इसको यूज़ करना स्टार्ट किया है। अब बात कर लेते हैं म्यांमार की। तो म्यांमार की जो कैपिटल है वो है नेपिटाओ और इनकी करेंसी बर्मी केत और अभी इनके प्रेसिडेंट हाल ही में उनका नाम है विन माइंट। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिली। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, DIAT यानी कि defence institute of advanced technology ने अभी हाल ही में कौन सा कीटाणुनाशक स्प्रे विकसित किया है? तो अभी अनन्या नामक ये स्प्रे इन्होंने विकसित किया है, जो कि नैनो टेक्नोलॉजी असिस्टेंट फार्मूलेशन के साथ ये जल आधारित कीटाणुनाशक स्प्रे है। और ये जो सबसे बड़ा इसका जो फायदा होगा वो ये कि इसका इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति, आम आदमी से लेके कोई हेल्थ केयर वर्कर तक इसका यूज कर सकता है। और इसका उपयोग मास्क, पीपीज किट, अस्पताल के लिनन और अन्य जो संभावित दूषित सतह हैं, जो चिकित्सा उपकरण है हमारे, एलिवेटर बटन है, डार्क नॉब्स, गलियारों और जो भी रूम्स वगैरह में इसका यूज़ किया जा सकता है। तो ये इसकी जो लाइफ है वो 6 महीने के करीब बताई जा रही है। अब बात कर लेते हैं DIAT के बारे में, जो जिसकी फुल फॉर्म हमने बताई थी defence institute of advance technology. तो इसके वाइस चांसलर जो हैं उनका नाम है CP Ram Narayan और इसका हेडक्वार्टर पुणे महाराष्ट्र में है। तो चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट ने एथलीट गोमती मारी मुथु पर अभी हाल ही में 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया है। तो ये किस खेल से संबंधित हैं? तो ये हमारी धावक हैं, रनर हैं और इन पर अभी 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया है। और इन पर प्रतिबंध जो इसलिए लगाया गया क्योंकि इनका जो सैंपल लिया गया था उसमें इन्होंने जो प्रतिबंधित पदार्थ था उसका प्रयोग कर लिया था, तो इसलिए इन पर 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। और इनका ये जो प्रतिबंध है वो 17 मई 2019 से स्टार्ट होके 16 मई 2023 तक चलेगा। तो अब बात कर लेते हैं एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट के बारे में। तो इसके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में उनका नाम है ब्रेट कलाथियर। ब्रेट कलाथियर। इसका जो मुख्यालय है या हेडक्वार्टर है वो मोनाको में है। और एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष जो हैं वो हैं एडिले जे सुमीरवाला और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अभी हाल ही में अबू धाबी निवेश प्राधिकरण ने किस कंपनी में 5.16 लाख करोड़ रुपए का निवेश किया है? तो हाल ही में अभी जियो प्लेटफॉर्म इसमें निवेश किया है और लगभग जियो प्लेटफॉर्म की 1.16% हिस्सेदारी इसने खरीदी है। अब बात कर लेते हैं जियो के बारे में। तो जियो प्लेटफॉर्म रिलायंस इंडस्ट्रियल की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। इसका उद्देश्य पूरे भारत में उच्च गुणवत्ता और सस्ती डिजिटल सेवाएं प्रदान करना है।
और अबू धाबी निवेश प्राधिकरण अबू धाबी की सरकार का सबसे बड़ा निवेश, लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट आर्म है और इसकी स्थापना 1976 में हुई थी और ये विश्व स्तर पर विविधतापूर्ण निवेश संस्थान है। तो चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व बैंक ने अभी हाल ही में किस राज्य सरकार को 1950 करोड़ रुपए का ऋण दिया है? तो अभी हाल फिलहाल में वर्ल्ड बैंक ने पश्चिम बंगाल को ये ऋण दिया है। ये जो लोन दिया गया है इस राशि का उपयोग पश्चिम बंगाल सरकार जो 1950 करोड़ रुपए इसको मिलेंगे उसमें से 850 करोड़ रुपए विभिन्न समाज कल्याण योजनाओं पर खर्च किए जाएंगे और बाकी 1100 करोड़ रुपए जो इनका बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मजबूत करने के लिए खर्च किए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं पश्चिम बंगाल की। तो पश्चिम बंगाल की राजधानी जो है वो है कोलकाता। सीएम ममता बनर्जी, राज्यपाल जगदीप धनखड़ और वर्ल्ड बैंक के जो अध्यक्ष हैं तो वो हैं डेविड मालपास। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिली। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वकील जावेद इकबाल वानी, वकील जावेद इकबाल वानी को अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का नया न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। वो किस राज्य से संबंधित हैं? तो अभी ये इन्हें जो हाई कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया गया है तो ये जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित हैं और इससे पहले ये लगभग 11 महीनों तक जम्मू कश्मीर में एडवोकेट जनरल के रूप में भी काम कर चुके हैं। और ये जो हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं एस.ए. बोबड़े जी, उनकी अध्यक्षता में इनके नाम की सिफारिश की गई और अंतिम मोहर लगाई गई। 2013 के बाद ये पहला ऐसा मौका है जब किसी कश्मीरी को इस तरीके से उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश का पद है वो दिया गया है। लास्ट में 2013 में दी गई थी जब जस्टिस अली मोहम्मद मागरे को हाईकोर्ट का न्यायाधीश बनाया गया था। तो अब बात कर लेते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। तो जम्मू कश्मीर भारत का स्वर्ग कहा जाता है, जिसकी कैपिटल श्रीनगर है और गर्मियों में श्रीनगर और सर्दियों में जम्मू हो जाती है। जम्मू के जो उपराज्यपाल हैं उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में गूगल क्लाउड इंडिया का वरिष्ठ निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो जो गूगल क्लाउड इंडिया है इसका जो वरिष्ठ निदेशक हैं वो अभी हाल ही में अनिल वल्लूरी को नियुक्त किया गया है और ये इनका सेल्स और मार्केटिंग में 30 सालों से अधिक का अनुभव रहा है। इसके अतिरिक्त वो बैंकिंग, दूरसंचार, सार्वजनिक क्षेत्र और विनिर्माण क्षेत्र के ग्राहकों के लिए भारत में नई टेक्नोलॉजी चेंजेस का नेतृत्व कर चुके हैं।
और गूगल क्लाउड में शामिल होने से पहले अनिल वल्लूरी जी नेट ऐप में भारत और सार्क ऑपरेशन के अध्यक्ष रहे हैं। तो अब बात कर लेते हैं गूगल क्लाउड के बारे में। तो गूगल क्लाउड इंडिया के जो प्रबंध निदेशक हैं, जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, उनका नाम करण बाजवा है। तो चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व महासागरीय दिवस 2020 का विषय क्या था? तो जो अभी हाल ही में ये जो विश्व महासागरीय दिवस मनाया गया है 2020, तो इसका जो थीम थी वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। इस तरीके के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इसका सही जवाब है innovation for a sustainable ocean, तो जो कि हमें ऑप्शन बी में मिलता है। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं कि इस थीम का जो विषय है वो क्यों रखा गया है। तो जीवों के जीवन में महासागर के महत्व को रेखांकित करने, समुद्री जीवन, महासागर पारिस्थितिक तंत्र को प्रभावित करने वाले मुद्दों के बारे में लोगों में अवेयरनेस बढ़ाने के लिए ये प्रतिवर्ष 8 जून को मनाया जाता है और संयुक्त राष्ट्र ने पहली बार 2009 में इसको मनाया गया था। तो चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा संगठन ग्रीष्मकालीन कला कार्यक्रम ऑनलाइन नैमिसा 2020 का आयोजन करेगा? तो ये अभी हाल ही में ऑनलाइन नैमिसा 2020 का आयोजन करने वाला जो संगठन है उसका नाम है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय और ये 8 जून से 3 जुलाई 2020 तक इस कार्यक्रम को आयोजित करेगा। इस महामारी की स्थिति में और लॉकडाउन के दौरान जिस तरीके से सारी चीजें बंद हैं तो ये भी सेवाएं अपनी प्रदान नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये एक ऑनलाइन कला कार्यक्रम ऑनलाइन नैमिसा 2020 ये अभी स्टार्ट किया जाएगा, जो कि नई दिल्ली के सबसे लोकप्रिय कार्यक्रमों में से एक है। ये NGM में National Gallery of Modern Art का पार्ट है और इसमें बेसिकली जो प्रतिभागी होते हैं, जो कंटेस्टेंट होते हैं, उनको आर्टिस्ट के साथ प्रैक्टिस करने और उनसे कुछ सीखने का भी अवसर मिलता है। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। अब बात करते हैं प्रीवियस वीडियो क्वेश्चन की, जो हमने आपसे पिछली वीडियो में आपसे पूछा था। क्वेश्चन था, किस राज्य सरकार ने राजकौशल पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो ये राजस्थान सरकार ने शुभारंभ किया है। कई सारे दोस्तों ने इसका सही जवाब दिया, तो आप इसका सही जवाब नोट कर लें। अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की, जो कि आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है।
क्वेश्चन है, उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी अभी हाल ही में किसे घोषित किया गया है? रिपीट करता हूं, उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी अभी हाल ही में किसे घोषित किया है? तो ये ऑप्शन आपके सामने है, गैरसैंण, बद्रीनाथ, ओली। जो भी आपका सही जवाब हो वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठ के सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करें, चाहे छोटा ही टारगेट फिक्स करें, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठ के सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करें और पूरा दिन उसको अचीव करने में लगा दें। आपकी तैयारी ऑटोमेटिकली बहुत ही अच्छी हो जाएगी।